आज दाउटनेट आप डाउटनेट पर अपने सभी गनित, रसायन, विज्यान, भौतक विज्यान और जी विज्यान के डाउट्स का करो सपाया बस प्रशन की फोडो कीचो, एक प्रशन को क्रॉप करो और तुरत विडियो सिलीशन पाओ अभी डाउटनेट करें दोस्तों मारे सामने प्रशन दिया है यदि, function of alpha बराबर x cos alpha then y sin alpha रड p of alpha तो रेखा है function of alpha बराबर 0 तथा function of beta बराबर 0 एक दूसरे पर लंब होगी यदि, चार विकल्प बताने है कौनसे विकल्प यहां पर सहीं होगा तो दोस्तों यहां से चू कि हमारे पास function of alpha बराबर क्या है? 0 है अतहां function of alpha बराबर जो हमें दिया गया लिख लेते हैं x cos alpha then y sin alpha then p of alpha बराबर सुनने हमारे पास आ गया पक्छांतर करिंगत क्या जाएगा? y sin alpha बराबर यहां से आ जाएगा x cos alpha यहां पर रणी चलने के साथ आएगा x cos alpha और यहां आ जाएगा of alpha तो इस परकार यहां से आ जाएगा यहां पर यहां पर यहां बात करें रेखा का मानक समी करना हमारे पास क्या होता है? y बराबर m x धन C हमारे पास होता है यह हो गया हमारे रेखा का मानक समी करन और यहां जो m हमारी है यह इस रेखा की प्रमरता होती है यहां से हम देख सकते हैं यदि हम दुलना करें तो यहां से यह एक रेखा हो गई चुकि यहां पर हमारे पास हमारे पास हमारे पास यह प्रकार यह हम देखें तो हमारे पास आ जाएगा यहां से function of beta बराबर 0 दिया है function of beta बराबर 0 तो यहाँ से alpha की स्थान पर हमारे पस आ जाएगा beta तो यह हो जाएगा x cos beta x cos beta धन y sin beta वर्ण p beta बराबर सुन्या तो यहाँ से y पराबर क्या आ जाएगा जैसे का हमने पहले देख रखा है हमारे पस आ जाएगा रण cos beta bati sin beta dhan p beta bati में sin beta हमारे पस है यहाँ परे एक साँ हमारे पस गुड़े में है तो इस प्रकार यहाँ भी हम तुलना करेंगे तो प्रमडता हमारे पस क्या जाएगी m2 यहाँ पर cos beta bati sin sorry beta यह हमारे पस आएगा अब जैसे कि दोस्तों प्रेश्ण में बोला गया है यहाँ दोनों रेखा है एक दूसरे पर लंब होगी तो विकल्फ हमें बताना होगा तो यहाँ सम लिख लेंगे माना माना पहले तो इसे हम देते हैं इस रेखा को समिकरन पहला और इसे देते हैं समिकरन दूसरा यहाँ सम लिखेंगे माना involved है अतह जैसका हम जानते हैं दो रेखायां आपस में लंब होगी थी तो उनके प्रवणताओं जो गुड़ार होते हैं बराबर क्या होता है रेण 1 के बराबर होते हैं तो इस प्रकार हमारे पास क्या जाएगा उसकी जो प्रवणता है M1, ρν κॉस α बटे, sin α है इसे परकार M2, ρν κॉस β बटे, sin β है बराबर, ρν 1 हमारे पास आ जायेगा तो इस परकार यहां से पहले तो ये दोनों में रं जिन आ है तो ρν रं हो जायेगा धन यह हो गया, κॉस α गुरित, κॉस बटे और बटे में, sin α गुरित, sin β बराबर है रन एक के पक्छांतर करेंगे आ जाएगा कॉस अलफा गुडित कॉस बीटा बराबर रन साइन अलफा गुडित साइन बीटा पुना पक्छांतर करेंगे आ जाएगा कॉस अलफा गुडित कॉस बीटा धन साइन अलफा गुडित साइन बीटा बराबर सुन्य यह ह हमारे पास आएगा, चुकि जैसा कि हम जानते हैं कि हमारे पास यदि cos A, b हमारे पास हो, तो इसका विस्तार हमारे पास आता है cos A, गुड़ित, cos B, धन, sin A, गुड़ित, sin B, तो इसे प्रकार यहां से हमारे पास क्या आजाएगा, cos A, cos B, आजाएगा, इसके लिए, बराबर यहां से सुन्य हमारे पास आते है, cos 90 के लिए, तो आजाएगा, cos P, बटे 2, तो यहां से दूस्तों हम देख सकते हैं, चुकि हमें alpha वह बीटा, यहां पर जो इनके मान है, यहां में नहीं पता है, और जैसा कि हम जानते हैं कि हमारे पास cos के जो पद है, और धनात्मा काया चाहें, तो दोनों ही स्थितियों में हमारे पास cos के यही पद हमें पराप्त होंगे, अर्थात, यदि हम इसमें से रनात्मक्षिन भी भाह निकाल दें, तो चुकि cos theta वराबर हमा alpha-ran-beta के माना है, जैसे कि यहाँ फिदधा के माना है, में सब धनात्मके मिलेंगे, तो यहां से इसे हम ले ले लेंगे मा पांक में, तो मा पांक में alpha-ran-beta बरावर, 5,2 हमार पास आ गया विकल्प यदि हम जाचे, तो विकल्प हमारे पास, c से ही दिखाई देता है, उमी आपके रहें अपने सारे डाउट्स आच चार्सो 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 पर